पनीर के चोटे चोटे इस तरह से चुब्स किया एदगो। शिमला मिर्च और तिक्की बनने के लिए 2 चमच बैसन, 1 चमच कसुरी मेथी, 4 या 5 चमच क्रीम, गरम मसाला, अधरक और लसन की पेस्ट, टेस्ट के लिए नमक, जिरा पाउडर और दनिया पाउडर सबसे पहले घ्की को हम मारिनेट करते हैं घ्की को मारिनेट करने के लिए आप दही का ही यूस कर सकते हो, मने इदर क्रीम लिया है तो सबसे पहले यह जो बैसन है बैसन को बूलना है देखो मेरे पास बैसन है बैसन को हम अच्छे से बूलेंगे और पनेतिक की बनने के लिए आप ओईल का यूज़ कर सकते हो नहीं तो बटर का ही यूज़ कर सकते हो मैं बटर यूज़ करने वाली हूँ आप चाहिए आपको जो पसंदे हो उसका यूज़ कर सकते हो बैसन को अच्छा सा ब्राउन होने तर बूलते हैं तो इसमें टू टेबल स्पून ऑईल दाते हैं बैसन बूल गया है अब मैं इसको निकलती हो यूज़ बड़ेवा हो देखो ये बैसन बूल गया है गरम बैसन है थोड़ा थल्ला होने देते हैं अब इसमें दाल देते हैं एक टैस्ट के लिए नमक गरम मसाला जिरा पाउडर और धनिया पाउडर इसको मिक्स करेंगे अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डल के मिक्स करना हैं इखे हुआ कोई भी इसमें लंस नहीं रज़नी चाहिए अब इसमें डालते हैं ये आदर करलसन की पेस्ट अब कोई पनीर की का थोड़ा तिखा चाहिए तो इसमें आप लाल मिक्स पाउडर भी ढाल सकते हैं और ये में यूज करने वाली हूँ एक क्रीम मैंने लाइट क्रीम ली है मैंने बेशन यूज किया है अब राइस फ्लोर कॉंट्रावर भी यूज करते हैं देखो ये ज्यादा गाड़ा भी नहीं होना चाहिए और ज्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए इस तरह से बन गया है अभी मैं इसमें डालने वाली हूँ हाफ तैबल स्पून वाइट विनेगा बस टू थ्री ड्रॉप्स डाल देते हैं और इसको मिक्स्ट रहते हैं अभी इसमें डालते हैं कसूरी मिथे इसको हाट से थोड़ा क्रश करते हैं ये मिश्रान हुआ तैयार आप सबसे पहले इसमें डालते हैं ये पनीर क्यूप्स ये मिक्स करेंगे वाओ लेको बटाचां रफ इसमें लेक्सिकों प्ताश डाल देते सब चीज़ों को मिक्स करेंगे चलो ये तो को मिक्स अभी इसमें डालते हैं ये टमाटार जितना गे चाहरे अतना डाल सकते हैंगो आभी इसको 15 मिनित के लिए सेट होने के लिए रख देते हैं पनील टिक्का बनाने के लिए एपनील मैरिनेट हुआ है और इसके लिए मैंने उडन स्टिक ली है इसको मैंने पानी में भीगो के रखा है क्यूंकि जब आप टिक्का बनाते समय आग पर पकाते हो में स्ट्राय करते हो उस टाइमें जलनी नहीं चाहिए यह पान गरम होता है तब तब यह जो स्टिक है इसको यह सारी चीज पैज टमाटर पनीर इसमें लगाना है बहुत अच्छा मारिनेड हुआ है सबसे पहले मैं इसको लगाती हूं टमाटर इसके पाद लगाते हैं प्रैज इसके पादे लगाती हूं में कैपसिक बीच में थोड़ा डिस्टन्स रखना है और पनीर क्यूप्स एट टमाटर और पनीर जैसे आपको चाहिए वैसे आप बना सकते हूं पैन गरम हुआ है अभी इसको लगाते हैं बटर आप चाहिए तो ओईल का भी यूज़ कर सकते हूं लेकिन मैंने मुझे बटर पसंद है इसलिए मैंने बटर लगाया है अब इसके उपर रखे जाएगे और चारो और से अच्छा सा ब्राउन होने तक जाएब करें दो कि नहाएब के जाएब कि रखे जुड़ाँ बटर ड़त रखे और प्सहों घ्ट बटर लेगे भी जाएब कशोरों बटर ग्याब कि रखे उखे उप्स्ता साया पित था प्स्तों प्सूवत्स रखे वां अच्छा ब्राउन करना है सब तिक पनी टिक का खाने में मता है पास यह उडन स्टिक नहीं है तो आप डारेक्टली पान के रूपर बिश बिश में डिस्टंस रखके इसको अच्छा ब्राउन भी कर सकते देखो यह चाड़ो ओच से बहुत अच्छे गोल्डन ब्राउन बन गए है मैं आभी इसको इसरवी प्लाइट में निता लूँ वाँ दीजे गर्मा गर्म पनीर तिक का बनके तयार है और आपको खत्ता मीता चाहिए तो इसके उपर आप चांट मसाला भी डाल सकते हो आप भी इस टाइट से पनीर का ज़रूर बनाईए खाईए आपको बहुत पसंद आएगा आप भी इस तरह से पनीर तिक का ज़रूर बनाईए खाईए आपके आनों बहुत शेयर कीजे मेरे चानल के लिए जरूर लाइक कीज़े सबस्क्राइब कीज़े फिर हम मिलते हैं नए रेसिपिक के साथ गुडबाई एव नाइंस टे